हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. तो आज के हम इस वीडियो में कर रहे हैं class 8th Hindi का असाइनमेंट पार्ट नाइन। पार्ट नाइन में हम लोग कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का क। निम्नलिखित विषयों पर हंड्रेड शब्द में निबंध लिखना है। तीन में से आपको कोई भी एक करना रहेगा, ठीक है। आठ मार्क का रहेगा आपका। फर्स्ट आपका ऐतिहासिक स्थल की सैर, दूसरा मेरे देश के धर्म स्थान, तीसरा कर्मयोगी लाल बहादुर शास्त्री, चौथा है आपका विज्ञान वरदान है या अभिशाप, पांचवा आपका श्रम का महत्व, और छठा है आपका एक डाकू की आत्मकथा। मैं आपको ये सारे छः या जो आपके छः निबंध है वो आपको मैं पूरा सॉल्यूशन दे रही हूँ। पहले आपका ऐतिहासिक स्थल का सैर, तो ये रहा आपका ऐतिहासिक स्थल की सैर। ऐतिहासिक स्थल की सैर करना वास्तव में काफ़ी खुशी देने वाला है। हम हम अपने जीवन में कई ऐसे ऐतिहासिक स्थल की सैर करने के लिए जाते हैं जिनका याद हमेशा हमारे जीवन में रह जाती है। मैं भी जब पहले पहली बार एक ऐतिहासिक स्थल आगरा गया गया तो उसकी एक झलक मुझे आज भी याद है। वास्तव में आगरा का ताजमहल बार बार देखने योग्य है। देश की देश ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व में हर साल पचास पचास भव्य से भी ज़्यादा लोग भारत में केवल ताजमहल देखने के लिए आते हैं। ताजमहल वास्तव में इतना खूबसूरत है कि जितना इसके तारीफ़ की जाए उतना कम है। ताजमहल के चारों ओर मस्जिद मस्जिद है। ताजमहल संगमरमर का बना हुआ है। ताजमहल का निर्माण शाहजहाँ शाह शाहजहाँ ने करवाया था। शाहजहाँ की बेगम मुमताब मुमताब ने अपने पति से यह वादा लिया था कि वह एक एक ऐसी रचना करवाएँगे जिसकी प्रसिद्ध काफ़ी अधिक होगी। जब मुमताब का देहांत हो गया तब शाहजहाँ ने उसे ताजमहल का निर्माण कराया करा कराना शुरू कर दिया और ताजमहल का निर्माण कराया करा दिया था। ताजमहल जैसा कोई दूसरा ताजमहल ना बना सके, इसलिए शाहजहाँ ने कारीगरों की कारीगरों की भी हाथ काट दी काट दिए थे। ज़्यादातर लोग ज़्यादातर लोग जब आगरा जाते हैं तो उनका प्रमुख उद्देश्य आगरा का ताजमहल देखने ही होता है, क्योंकि आगरा का ताजमहल सुप अप्रसिद्ध है। वास्तव में वास्तव में ताजमहल जब मैंने देखा तो मुझे काफ़ी खुशी हुई। ताजमहल काफ़ी सुंदर है। इस ऐतिहासिक स्थल के दर्शन करने के लिए हर किसी को जाना चाहिए। सेकंड है आपका मेरे देश के धर्म स्थान। तो इसमें आपका आंसर है भारत भौगोलिक, सामाजिक, सांस्कृतिक एवं धार्मिक आदि के विभिन्न आदि के विभिन्नताओं का देश है।
यहाँ के लोग, यहाँ के लोगों की धर्म धर्म में गहरी आस्था होती है। इसकी बन, इसकी बानगी इसी से देखी जा सकती है कि हर घा, हर घंटे बड़े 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 गाँव से लेकर बड़े बड़े महानगरों तक लोगों की आस्था से आस्था का केंद्र बने। धार्मिक स्थल सदियों से मौजूद है। धार्मिक स्थल सदियों से मौजूद है। कहे बाद इन धार्मिक स्थलों का चमत्कार की कहानियाँ भी लोगों के जुबानों से जुबानों से सुनी जा सकती है। अकेले गंगा नदी के किनारे चला जाए चला जाए तो हरिद्वार का काशी प्रयो, प्रयाग प्रयाग से लेकर गंगा सागर तक एक से बढ़कर एक भारतीय धार्मिक एवं दर्श, दर्शनीय स्थान दिखाई देंगे। इन तीर्थों की यात्रा करते अपने तन मन को पवित्र कर मुक्ति की मुक्ति की कामना करते श्रद्धालु कश्मीर की वादियों से लेकर बंगाल की खाड़ियाँ तक किसी न किसी देवी देवता का अद्भुत मंदिर दिखाई देगा। अकेले अकेले देवी शक्ति की ही पूरे भारतवर्ष में फिफ्टी टू में से फोर्टी टू पीठ है। बद्रीनाथ बद्रीनाथ, अमरनाथ, जगन्नाथ और रामेश्वर चार पवित्र धाम है। बारह ज्योतिर्लिंग भी भारत में धार्मिक स्थल में श्रेष्ठ स्थान है। यहाँ भारत की, भारत, महाभारत की भूमि है। तो गीतों तो गीता के ज्ञान का प्रसार भी यहाँ हुआ है। यहाँ हिंदुओं के मंदिर है तो सिखों के प्रसिद्ध गुरुद्वारा भी है। मुसलमानों के मस्जिद पीर का, पीर की दरगाह है। जैनों की तीर्थ भी यहाँ ही है। हर धार्मिक स्थान स्थल स्थल यहाँ का इतिहास है। इस तरह भारत के कई न कई धार्मिक स्थल की कई न कई विशेषताएँ हैं। थर्ड है आपका कर्मयोगी लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री का जन्म टू अक्टूबर 1904 को मुगल मुगल सराय में हुआ था। ये भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे। उन्होंने हरिश्चंद्र उन्होंने हरिश्चंद्र हाचर हायर स्कूल और काशी विद्यापीठ में से अपनी शिक्षा पूरी की। उनके पिता हाई स्कूल के अध्यापक थे। लाल बहादुर शास्त्री जी ने अपने संपूर्ण जीवन देश सेवा में, देश सेवा के लिए समर्पित कर दिया। सेकंड पैराग्राफ है, शास्त्री जी सच्चे गांधीवादी थे। उन्होंने अपना सारा जीवन गरीबों के सेवा में लगा दिया। उन्होंने देश देश हित में भारत छोड़ो, असहयोग आंदोलन, दांडी मार्च जैसे कई आंदोलन में महत्व भूमिका निभाई है। भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन में महत्व भूमिका निभाई है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान शास्त्री जी ने करो या करो या मरो नारा, नारे की 9 अगस्त 1942 को इलाहाबाद में मरो नहीं मारो में बदल गया।
पूरे ग्यारह दिन भूमिगत रहते हुए आंदोलन चलाने के बाद 19 अगस्त 1942 को शास्त्री जी गिरफ़्तार हुए। उन्होंने भारत उन्होंने भारत पाक युद्ध को, युद्ध के दौरान जय जवान, जय किसान का नारा लगाया, जिससे भारतीय, इससे भारतीय जनता का मनोबल बढ़ा। शास्त्री जी को शास्त्री जी को मरण उपरांत 1666 में भारत रत्न के सम्मानित, भारत रत्न से सम्मानित किया गया। उन्हें हम आज भी याद करते हैं, ठीक है? ना अब आपका आता है विज्ञान वरदान है या अभिशाप, इसके बारे में आपको लिखना है। तो विज्ञान वरदान है या अभिशाप, यह सवाल हमेशा हमारे मन में आता है। आज का युग विज्ञान का युग है, यह तो हम सभी जानते हैं। कुछ साल पहले असंभव लग, असंभव लगने वाली चीज़ आज विज्ञान की वजह से संभव हुआ है। हमारे जीवन का कोई भी क्षेत्र इसमें अछूता नहीं है। विज्ञान से विज्ञान से मनुष्य का जीवन काफ़ी का काफ़ी आसान हुआ है। विज्ञान से मानव जाति मानव जाति को काफ़ी सुविधाएँ प्रदान की है। चाहे चाहे वो तेज़ चल, चाहे वो तेज़ चलने वाले वाहन हो या फिर घर के रोज़मर्रा रोज़मर्रा के जीवन में उपयोगी आने वाली उपकरण हो। हम सब विज्ञान के धीरे धीरे हुए हैं, धीरे हुए हैं। विज्ञान के यातायात, विज्ञान के यातायात संबंधी आविष्कारों से विश्व के देशों का, देशों को एक दूसरे से समीप ला दिया है। संचार माध्यमों की सहायता से हम दूर बैठे व्यक्ति को पलक पलक झपकते ही देर देख सकते हैं। विज्ञान न विज्ञान न अविश्वसनीय प्रगति की है। विज्ञान ने मनुष्य की आवश्यकताएँ पूर्ण करने के लिए हर सा, हर साधन उपलब्ध किया है, कर दिया गया है। लेकिन उसमें मनुष्य की आवश्यकताएँ पूरी होने की बजाय और बढ़ती चली जा रही है। मनुष्य हर चीज़ में मशीन का इस्तेमाल करने लगा है, जिससे उनके शरीर की गति कम होने लगी है। अब आता है आपका श्रम का महत्व का निबंध है आपका। परिश्रम ही मनुष्य जी, मनुष्य जीवन का सच्चा सौंदर्य है। संसार में प्रत्येक प्राणी सुख चाहता है। संसार चक्र सुख की सुख की प्राप्ति के लिए चल रहा है। संसार का यह चक्र यदि एक क्षण के लिए रुक जाए तो प्रलय हो सकती है। इस परिवर्तन और परिश्रम का नाम जीवन है। हम देखते हैं कि निर्गुण व्यक्ति गुणवान हो जाते हैं। मूर्ख बड़े बड़े शास्त्रों शास्त्रों में पारंगत हो जाते हैं। निर्धन धनवान बनकर सुख व चैन की ज़िंदगी बिताने लगते हैं। यह किसी के बल, यह किसी के बल पर होता है।
अब सब श्रम के बल पर ही न। श्रम व श्रम का अर्थ है तन मन किसी कार्य को पूरा करने के लिए प्रयत्नशील होना। जिस व्यक्ति ने जिस व्यक्ति ने परिश्रम के बदले परिश्रम के बल पर आगे बढ़ने की चेष्टा की, वह निरंतर आगे बढ़ा। मानव जीवन की उन्नति का मुख्य मुख्य साधन परिश्रम है। जो मनुष्य जितना अधिक परिश्रम करता है, उसे जीवन में उतनी अधिक सफलता मिलती है। जीवन में श्रम का अत्यधिक महत्व है। परिश्रम व्यक्ति के व्यक्ति के लिए कोई कार्य कठिन नहीं। इस परिश्रम के बल पर मनुष्यों ने प्रकृति को प्रकृति को चुनौती दी है। समृद्ध लांघ, समुद्र लांघ लिया है। पहाड़ का दुर्गम चोटी, चोटियाँ पर वह चढ़ गया है। आकाश का कोई कोना आज उसके पहुँच से बाहर नहीं है। ठीक है? और यहाँ पे आपका देन आता है और यहाँ पे आपको एक छोटा सा वाक्य इस तरह से लिखना है। उपयोगिन पुरुष सिंह सिंह मुपोतित लक्ष्मी दैवेन दैवेन देपेक्षित का पुरुष वैद्यंत। ये आपका संस्कृत श्लोक है। देन आपका आता है एक डाकू की आत्मकथा। आपको एक डाकू की आत्मकथा लिखनी होती है। आत्मकथा में आपको जीवन से लेकर मरण तक की जो भी आपकी उसमें कथा होती है वो आपको लिखनी होती है, ठीक है? तो यहाँ पे आपको एक एक आत्म एक डाकू की आत्मकथा लिखनी है। तो मैं एक डाकू था, मैं रामगढ़ का रहने वाला हूँ। मेरी डाकू से लेकर एक अच्छे इंसान बनने तक की कहानी वास्तव में काफ़ी रोचक है। मेरे पिताजी हमेशा मुझे शाला जाने के लिए कहते थे, लेकिन मैं पाठशाला जाने की वजह अपने कुछ बिगड़े हुए दोस्त, अपने कुछ बिगड़े हुए साथियों के साथ घूमता फिरता रहता था और बहुत ही कम पाठशाला जाता था। एक दिन मेरे पिता का देहांत हो गया तो पूरे घर की ज़िम्मेदारी मुझ पर ही थी। तब मैं उम्र, तब मात्र मेरी उम्र नौ साल की थी। मेरी माँ हमेशा बीमार रहती थी। उसके बीमार, उसकी बीमारी के इलाज के लिए मुझे पैसा की ज़रूरत थी। मैंने कई बड़े बड़े सेठों से सेठों से थोड़ा थोड़ा, थोड़े से पैसे उधार लेने, उधार देने की बात कही, लेकिन उन्होंने मुझे पैसे देने से मना कर दिया क्योंकि मेरे पास कुछ गिरवी रखने के लिए नहीं था। मैंने कई और लोगों से पैसों की बात की, लेकिन किसी ने मेरी मदद नहीं की। तब मैंने निर्णय लिया कि मैं डाकू बनकर लूटपाट करूँगा। अगले दिन मैं अपने साथी, अब मैं अपने साथी के साथ शादी के समारोह में पहुँचा, पहुँच गया। तभी मेरे तभी मेरे सभी साथी और साथियाँ जाकर वहाँ पर उन सभी लोगों, उन सभी लोगों के घरों में लूटपाट और बंदूक दिखाकर सभी को लूटने लगे। जितने बड़े जितने बड़े बड़े सेठों ने मुझे पैसे देने के लिए मना किया था, उनके घर पर भी मैंने लूटपाट की। फिर लो, फिर फिर लोगों का अपहरण करने, अपहरण करके उनसे पैसे की मांग, माँगता था। धीरे धीरे मैं धीरे धीरे मैं प्रसिद्ध हो गया और शहर, प्रसिद्ध गाँवों और शहरों में प्रसिद्ध हो गया। लोग सिर्फ़ मेरे नाम से ही डर जाते थे। एक दिन मैं किसी के घर डाक मैं एक दिन मैं किसी के घर पर डकैती डालने गया था। तभी एक आठ साल का बच्चा मेरे आगे आकर रोने लगा। कहने लगा कि मेरी माँ को कैंसर हुआ है, इलाज कराने के लिए हमें काफ़ी रुपयों की ज़रूरत है। यदि आप ये सब भी ले जाएँगे तो मेरी माँ मर जाएगी और मैं अनाथ हो जाऊँगा। यह कहकर वह बच्चा रोता हुआ, रोने लगा। तभी मुझे अपने बचपन की वह दिन याद आ गए। मैंने काफ़ी लोगों को इस तरह से दुख दिए होंगे। तब उसी समय मैंने निर्णय किया कि डकैती करना बंद कर दूँगा और अपना आप, अपने आप को पुलिस के, पुलिस को समर्पित कर दूँगा। फिर लास्ट में आपको तीन चार वाक्य का लाइन लिखना है। थोड़े से लाभ के लिए आप कभी भी किसी भी तरह का गलत काम न करें। सच्चाई और ईमानदारी के रास्ते पर चले, तब ज़रूर ही आगे बढ़ेंगे। ठीक है तो यहाँ पे आपका सिक्स जो आपके निबंध थे वो आपके ख़त्म होते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है, इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं में जय हिंद, जय भारत।